तो आज से दिल्ली में स्कूल्स खुल रहे हैं। प्रदूषण के कारण इतने दिन से बंद पड़े थे स्कूल्स, लेकिन क्या दिल्ली में प्रदूषण का स्तर सुधर पाया है, ये बड़ा सवाल है। दिल्ली में अगर AQI की बात करें, एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें, आज बहुत खराब स्तर पर है। आज सुबह का आंकड़ा आपके सामने है, 319 रिकॉर्ड किया है दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स। ये कहीं से भी साफ हवा का सबूत नहीं देता है। ऐसे में स्कूल्स को दोबारा खोलने का फैसला कितना सही होने वाला है, ये कहना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि AQI अभी भी खतरनाक स्तर पर जस का तस दिल्ली में कायम है। तो आज का AQI 319 record हुआ है। प्रदूषण का स्तर बेहद खराब श्रेणी में आता है, लेकिन आज से दिल्ली में स्कूल्स खुल रहे हैं। आज सुबह के आंकड़े आपके सामने, AQI जो रिकॉर्ड आज सुबह हुआ है, साथ ही साथ स्कूल्स का खुलना कितना सही डिसीजन है, कितना सही फैसला है, ये कहना जरा मुश्किल होगा। और दिल्ली में छठी से 12वीं क्लास तक के जो स्कूल्स हैं आज से खुल जाएंगे। प्रदूषण के खतरनाक स्तर को देखते हुए स्कूल्स को बंद करना पड़ा था, लेकिन अब एयर क्वालिटी मैनेजमेंट कमीशन ने स्कूल खोलने की अनुमति दे दी।
दिल्ली में छठी से 12वीं क्लास तक के स्कूल आज से खुल जाएंगे। एयर क्वालिटी मैनेजमेंट कमीशन की तरफ से स्कूल खोलने की इजाजत मिलने के बाद दिल्ली सरकार ने औपचारिक आदेश जारी कर दिया है, जिसके बाद दिल्ली में चरणबद्ध तरीके से स्कूल खोले जाएंगे। 6th से 12th class की पढ़ाई के लिए स्कूल आज से खोले जाएंगे, तो वहीं क्लास 5th तक की कक्षाओं के लिए स्कूल को 27 दिसंबर से खोलने की अनुमति दी है। हालांकि इस पर अंतिम फैसला दिल्ली सरकार को लेना है कि 27 दिसंबर से 5वीं तक के स्कूल खोले जाएंगे या नहीं। पिछले एक महीने से अधिक समय से दिल्ली और उसके आसपास हवा काफी खराब चल रही है। वायु प्रदूषण के कारण सुप्रीम कोर्ट में इस मुद्दे को लेकर कई बार सुनवाई हुई है। कोर्ट की फटकार के बाद 2 दिसंबर को सभी स्कूलों को बंद कर दिया गया और धीरे धीरे प्रदूषण में कमी आने के बाद दिल्ली में आज से स्कूल खोलने का फैसला लिया गया है। प्रदूषण में तो कमी आई, लेकिन कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने दिल्ली वासियों की चिंता फिर बढ़ा दी है।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.